दोस्तों, हम आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को शुरू करें उससे पहले आप कमेंट बॉक्स में भारतीय DRDO के लिए जय हिंद जरूर लिखेगा। बड़ी खबर यह है कि भारतीय DRDO ने एक ऐसी मिसाइल को बनाने का काम शुरू कर दिया है जिसकी रेंज करीब 12000 किलोमीटर से लेकर के 16000 किलोमीटर तक की होने वाली है। यानी कि भारत दुनिया का वो तीसरा देश बन जाएगा जिसके पास इस तरीके की लॉन्ग रेंज वाली मिसाइलें होंगी। क्योंकि आमतौर पर देखा जाए तो कुछ गिने चुने देश ही हैं जो इस तरीके की मिसाइल इस्तेमाल करते हैं, जिसमें रशिया का पहले नाम गिना जाता है। रशिया के पास आर थर्टी सिक्स एम नाम की मिसाइल है जिसकी रेंज करीब 16,000 किलोमीटर की है। इसके अलावा आर एस ट्वेंटी एट नाम की एक मिसाइल जिसकी रेंज करीब 18,000 किलोमीटर की है। और अब भारत भी 16,000 किलोमीटर की रेंज के साथ अब longest range intercontinental ballistic missile के रेंज में उतरने जा रहा है। और यकीन मानिए, भारत की इस तरक्की को देख करके अमेरिका जैसे देशों को भी बुरा फील हो रहा है। फिलहाल भारत की इस तरक्की के लिए इस वीडियो को छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। हम बात करते हैं इस प्रोजेक्ट की सारी डिटेल्स की। दोस्तों, हम DRDO की जिस मिसाइल की बात कर रहे हैं उसका नाम है सूर्य आईसीबीएम। विकिपीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक उन्नीस सौ चौरानवे से ही DRDO ने इसके ऊपर काम करना शुरू कर दिया था, लेकिन ऑफिशियली DRDO ने इसके बारे में अभी तक कोई भी स्टेटमेंट नहीं दिया है। लेकिन बात की जाए भारत की इस घातक मिसाइल की, तो ये अपने आप में नया प्रमाण देने वाली है, क्योंकि ये मिसाइल ही अपने आप में करीब सत्तर हजार किलोग्राम की होगी और इसके अंदर टू स्टेज सॉलिड रॉकेट और three stage solid liquid rocket fuel का इस्तेमाल करते हुए इंजन को पावर दिया जाएगा। यानी कि सॉलिड और लिक्विड दोनों ही तरीके के फ्यूल्स का इस्तेमाल किया जाता है। इसकी मैक्सिमम स्पीड 27 मैक रहने वाली है, यानी करीब करीब तैंतीस हजार एक सौ किलोमीटर प्रति घंटे, और इसकी ऑपरेशनल रेंज 12,000 से लेकर के 16,000 किलोमीटर तक की रहेगी। यह मिसाइल अपने साथ 3 से लेकर के 10 एम आई आर वी और हेड्स को ले जा सकती है, यानी कि एक साथ दुश्मन के कई ठिकानों को उड़ाने में मदद करेगी। और 16,000 किलोमीटर की क्षमता वाली यह मिसाइल भारत से बैठे-बैठे यूरोप, अफ्रीका या फिर रशिया के किसी भी कोने को आसानी से हिट कर सकती है। चाइना को तो हम पूरी तरीके से इसे कवर कर पाएंगे। फिलहाल भारत की इस मिसाइल को बनाने का मकसद किसी भी देश को डराना या फिर दुनिया में अशांति बनाए रहने का नहीं है, बल्कि हम अपनी ताकत को मजबूत करने के लिए इस तरीके के बड़े स्टेप लेना शुरू कर चुके हैं। हाल ही में भारत की तरफ से अग्नि पांच मिसाइल का परीक्षण किया गया है, जो वाकई एक ऐसी मिसाइल है जिसकी तारीफ दुनिया भर में की गई है। अग्नि पांच मिसाइल की क्षमता करीब पांच हजार किलोमीटर की है और ये अपने साथ डेढ़ टन तक के न्यूक्लियर हथियारों को ले जा सकती है और इसकी स्पीड मैक 24 है। अच्छी बात यह है भारत की यह मिसाइल भी एम आई आर वी तकनीक से लैस है, यानी कि एक साथ कई टारगेट्स पर लॉन्च की जा सकती है। और पिछले डेढ़ से दो महीनों में भारत ने ऐसी कई मिसाइलों को दाग करके भारत की रक्षा क्षेत्र को और ज्यादा मजबूत करने का काम किया है। और एक बार फिर हम आपको बताना चाहेंगे कि DRDO की तरफ से कोई भी Surya Missile आईसीबीएम को लेकर के ऑफिशियली स्टेटमेंट नहीं दिया गया है, लेकिन तमाम मीडिया रिपोर्ट्स के जरिए इस बात का खुलासा किया गया है, जिसके बेसिस पर हम ये इन्फॉर्मेशन आप तक लेकर के आए हैं। हम उम्मीद करेंगे कि भारत सोलह हजार नहीं बल्कि बीस हजार, पच्चीस हजार किलोमीटर की रेंज वाली मिसाइलें तैयार करे, ताकि भारत भी दुनिया भर में अपनी धमक बना सके। आप हमारी इस बात से एग्री हैं तो कमेंट बॉक्स में यस जरूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।